हेलो फ्रेंड्स, जय माँ बगलामुखी जयंतवासी। थोड़ी सी ठीक हूँ। आप देखेंगे होठ के ऊपर भी पूरा वो आ गया है, बुखार पूरा आ चुका है। कोई नहीं, मेरे ग्रुप वाले हैं जो मुझे बहुत मानते हैं, सब लोग ने मेरे लिए बहुत प्यार दिया है। सबसे पहले मैं मुद्दा लाऊंगी जो हमारे देश में इस वक्त आंदोलन चल रहा है, उसको बहुत सारे लोगों ने इग्नोर करना शुरू किया लगता है। लेकिन एक बात है कि मैं अपने मनोज भाई तक एक ही बात पहुंचाऊंगी कि कुछ भी हो, अनशन से पीछे मत हटना, क्योंकि ये सरकार झूठी है। <laughs> बोल वचन है। आज पब्लिक ने अपना असली रूप दिखाया तो सब लोगों की रूह हिल गई। ठीक है, अभी आपको आएंगे, मस्का मारेंगे, बोलेंगे, लेकिन एक बात याद रखिएगा कि इनकी बातों में ना आके देश की जनता की बातों में रहिएगा। पूरा महाराष्ट्र आपके लिए एक हो गया है। मराठा आरक्षण के लिए कितने लोगों ने राजीनामा दे दिया है। इस वक्त एक आम जनता की सरकार बनेगी और आपको अपना आरक्षण चाहिए, क्योंकि इन लोगों का इलेक्शन आ रहा है, ये आपको आके किसी भी तरह से कोशिश करके 2024 के इलेक्शन तक रोकेंगे, लेकिन आपको, आप लोगों को डटे रहना है। मैं ये बोलना चाहती हूँ हमारे देश की सरकार से, हमारे उद्धव बाला साहब ठाकरे ने रात के टाइम पे एक जगह पे राजीनामा दिया था, जिस राजीनामा का खुलासा हुआ भी नहीं था। जबकि अगर कोई इंसान राजीनामा देता है तो दूसरे दिन पूरे देश में बताया जाता है कि ये इंसान मुख्यमंत्री के पद से राजीनामा दे चुका है, अब दूसरे मुख्यमंत्री को बनाया जाएगा, उसके लिए वोटिंग की जाती है, पब्लिक वोट हुआ जाता है, सब कुछ हुआ जाता है। लेकिन नहीं, उन्होंने राजीनामा दिया, उसके बाद बाकी लोग जो लोग नए जो लोग नए मंत्री पद पे आए वो लोग गुवाहाटी भाग गए, चालीस आमदार गुवाहाटी भाग गए और गुवाहाटी से ही आ, क्या बोलते हैं वोटिंग वोटिंग करके एक रात में एक रात में राज्यपाल ने घोषित कर दिया घोषित कर दिया। एक रात के अंदर रात के अंदर ऑर्डर पास करके बाकायदा मतलब मंत्री पद दे दिया गया। ठीक है ना, एक रात में ना इतना बड़ा फैसला एक रात में लिया, किसी से नहीं पूछा गया, कुछ नहीं पूछा गया, जो कि कोई बंदे यहाँ हाजिर भी नहीं थे, गुवाहाटी में थे। ठीक है, तो आज आरक्षण देने के लिए सातवां दिन है। एक आदमी आरक्षण देने के लिए सातवां दिन क्यों लिया गया? आज आरक्षण देने के लिए एक आदमी आज सातवां दिन हो गया है, पानी नहीं पिया है, चलो थोड़ा थोड़ा पानी पी भी रहा है, आज सातवां दिन निकल गया, लेकिन एक रात में आप लोग किसी को एक एक ऐसे इंसान को मंत्री पद दे दिया जाता है जिसको महाराष्ट्र का कोई इंसान जानता नहीं है, अचानक से वो मुख्यमंत्री बन के आ जाते हैं। लेकिन एक हमारे जो एक आदमी, आम आदमी सिर्फ मराठा आरक्षण के लिए लड़ रहा है, उसके लिए सिर्फ एक लेटर पास करना है, आरक्षण देना है, कोई बड़ी बात नहीं है, कोई बड़ी बात नहीं है।
तो उसको वो आरक्षण देने के लिए इतना सातवां दिन लग गया है और उसके लिए सोचा जा रहा है और जब आज पब्लिक आक्रोश हो जा रही है, पब्लिक ने ये कदम उठा लिया है, सब जगह तोड़फोड़ चालू हुई है, पब्लिक ने अपना असली रूप दिखाया तो अभी आप लोग को आईना देख के शर्म आ रही है। मैं क्या कह रही हूँ, जिन जिन्होंने अब तक आश्वासन दिया था, दो बार आश्वासन दिया कि हम करके दिखाएँगे, हम करके दिखाएँगे, क्या किया? और हाँ कुछ लोगों की तो मुँह पे ताले बंद हो गए हैं। मैं किसी का नाम नहीं लूँगी, लेकिन कुछ लोगों के मुँह पे तो ताले बंद हो गए हैं, वो तो दिख ही नहीं रहे कहीं पे। <laughs> वो कहीं पे उनकी आवाज़ ही नहीं निकल रही है। तो सीधी बात है, मैं तो विद्या देवी मराठा आरक्षण के साथ हूँ और मैं खुद भी कह रही हूँ कि जब तक मराठा आरक्षण नहीं मिलेगा, मैं भी यहाँ से पूजा पाठ चालू रखूँगी और हमारे मनोज भाई को तो कुछ होने नहीं दूँगी। यहाँ से बराबर पूजा चालू है कि उनकी जान प्राण को कुछ भी हा, हानि नहीं पहुँचेगी, ये ज़िम्मेदारी मेरी है। और मरा मराठा आरक्षण भी मिलेगा। चौथा दिन है, तीन दिन बचा है। सात दिन का वादा किया था, सात दिन के अंदर मिलेगा ही मिलेगा। लेकिन एक और बात बोलूँगी पूरे देश की जनता को, आरक्षण मिलने के बाद भी आपको इस बात पे डटे रहना है कि इन लोगों को, इन लोगों ने जो ये हरकत की है, इन लोगों को इनकी चीज़ की औकात इनको दिखानी है। इनको फिर 2024 में इनको दिखाना है कि क्या कर सकते हैं। जो इंसान हमारे लिए लड़ सकता है, जो हमारे लिए भूखा रह सकता है, जो हमारे लिए प्यासा रह सकता है ना, वही इस देश का करता धरता बनने के लायक है। बाकी किसी को भी हमें खड़ा नहीं करना है अब। ये बात हमें तय करना है, क्योंकि बहुत हो गया। एक आदमी सात दिन से अनशन पे बैठे, कितने लोगों ने आत्महत्या कर दी, कुछ कर दी, उसका दुख नहीं है। राज्य भवन जल गया, किसी का घर तोड़ फोड़ हो गई, उसका दुख है। <laughs> कोई नहीं, फैसला बहुत जल्दी होगा, जो होने वाला है बहुत अच्छा होगा। इस वक्त देश की, पूरी देश की जनता जाग चुकी है और जब ये अब जो जागी है ना, अभी मज़ा देखो। कोई भी मतलब बोलने लायकी का नहीं है, सब सिर्फ़ अपना अपना भाषण दे रहे हैं और सबको लग रहा है कि नहीं, टाइम देना चाहिए, वक्त देना चाहिए। तो ये वक्त आपको पहले मांगना चाहिए था। तीस दिन की जगह चालीस दिन दिया और कितना वक्त देने का। और ये लड़ाई मैंने देखी आज से नहीं है, ये लड़ाई लॉकडाउन के पहले से चली आ रही है। मतलब इस तरह से पागल बनाने वाला काम हुआ है। तो पूरे देश को बोलूँगी कि अब हमारा काम है इनको पागल बनाने का, इनको पूरी तरह से पागल बना दो। और जो भी मराठा आरक्षण के खिलाफ एक भी शब्द बोलते हैं ना, तो मैं अपने सारे भाइयों को बोलूँगी इनके घर में घुस घुस के मारो, इन लोगों को छोड़ो मत। मैं डरती नहीं हूँ, मैं भी आती हूँ, मुझे भी जेल में डाल देना, मैं किसी बात से नहीं डरती हूँ। अगर मेरी एक भी बात और एक भी पॉइंट गलत है ना, तो मुझे डाल दो। मेरे पीछे हैं मेरे मराठा भाई लोग, कोई ना कोई छुड़ाएँगे नहीं तो बलि चढ़ जाएँगे, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। लेकिन ये लड़ाई में हम सब साथ में हैं, ये बात तो पक्की है, क्योंकि ये हक की लड़ाई है, गरीब लड़कियों की और बच्चों की लड़ाई है। और इस बात पे इन्हें मिर्ची लगेगी और इनको मिर्ची लगने के लिए अब इनको हक ही नहीं देना है। तुम अगर आरक्षण दे सकते हो दो, नहीं तो राजीनामा दे के हटो। सबको यही बात बोलो अभी, बस सबके घर पे धरना दे दो, तब देखो कैसे होगा। सातवां दिन हो गया, आदमी का मरने का वेट कर रहे हो लोग और कुछ नहीं कर रहे।
बाकी का काम तो हम देखेंगे। जो लोग हमारे मनोज भाई के मरने का वेट देख रहे हैं ना, उनके घर में ज़्यादा बात नहीं करूँगी, उनके घर में बहत्तर घंटे के अंदर मौतें होने वाली हैं। ये जो लोग राजकरण कर रहे हैं ना, वादा है विद्या देवी का, जो लोग हमारे मनोज भाई तक आने की कोशिश कर रहे हैं ना, वो बेचारा देश के लिए लड़ रहा है। हम अभी मैं उन लोग को देखूँगी। आप लोग अपनी लड़ाई लड़िए ताकत से, मैं अपनी लड़ाई लड़ती हूँ पूजे से। बस आप भाइयों का साथ चाहिए। जय महाराष्ट्र।